Hello everyone, this is your maths period. Today we will do exercise 4E and 4F. 4E आपको क्लास वर्क में करनी है और 4F आपको होमवर्क में करनी है okay now let's start exercise 4E. Question number one is subtract the following number. हमें सब्ट्रैक्ट करना है इन नंबर्स को ठीक है? करते हैं इनको। इसमें कुछ क्वेश्चंस फोर ई के हैं, कुछ फोर एफ़ के हैं, ठीक है? क्लास वर्क और होमवर्क दोनों के लिए। आपको 854 में से 343 सब्ट्रैक्ट करना है। सब्ट्रैक्ट का मतलब होता है माइनस करना एंड कट करना। ये साइन होता है सब्ट्रैक्ट का। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपको सबसे पहले साइंस की पहचान होनी चाहिए। अब हमें फोर में से थ्री सब्ट्रैक्ट करना है। फोर में से क्या सब्ट्रैक्ट कर दिया? थ्री। तो थ्री के बाद से फोर तक कितना बचता है? वन। फाइव में से फोर माइनस करोगे वन, एट में से थ्री कट कर दिया तो थ्री के बाद क्या बचा? Four, five, six, seven, eight. क्या बचा? एट तक। हमें थ्री कट करना है, थ्री के बाद से एट तक चलना है। थ्री के बाद four, five, six, seven, eight, one, two, three, four, five. ठीक है? टू में से ज़ीरो माइनस हो सकते हैं? यस, टू में से ज़ीरो माइनस करोगे टू, फाइव में से फोर माइनस करोगे वन, थ्री। ये तो बिल्कुल सिंपल सब्ट्रैक्शन थी। अब हम करेंगे बोरो। माइनस में क्या ले जाता है बोरो, प्लस में क्या दिया जाता है कैरी। टू में से एट माइनस हो सकता है? नहीं, तो सात वाले से बोरो ले लो, ये बन जाएगा ट्वेल्व और ये बन जाएगा सिक्स। ट्वेल्व में से एट कट करना है, ट्वेल्व में से कितना कट करना है? एट। एट तो कट हो गए, एट के बाद से लेकर ट्वेल्व तक चलना, nine, ten, eleven, twelve, one, two, three, four. Six में से थ्री कट कर दिया, थ्री के बाद क्या बचा? Four, five, six. Three cut कर दिया, थ्री के बाद से सिक्स तक चलो, फोर, फाइव, सिक्स। एट में से फाइव कट कर दो, क्या कट कर दो? फाइव, तो क्या बचा? Six, seven, eight. वन में से फाइव माइनस कर सकते हो? नहीं, बोरो ले लो, बन गया इलेवन और ये रह गया टू। इलेवन में से फाइव माइनस करना है, फाइव माइनस का तो क्या रह गया? फाइव तो माइनस हो गई। अब फाइव के बाद क्या आता है? सिक्स। सिक्स से इलेवन तक जाना है, सिक्स से eleven, six, seven, eight, nine, ten, eleven, कितने हैं ये डिजिट? सिक्स। टू में से सिक्स माइनस हो सकता है? नहीं, सात वाले से बोरो ले लो, ट्वेल्व, यहाँ फाइव। ट्वेल्व में से सिक्स माइनस करना है, सिक्स तो माइनस हो गया, सिक्स के बाद से ट्वेल्व तक काउंट करना है, सिक्स के बाद seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, ठीक है, सिक्स ही बचा। फाइव में से थ्री माइनस करोगे, फाइव में से थ्री कट कर दो तो क्या बचा? फोर और फाइव, टू। फाइव में से सिक्स माइनस हो सकता है? नहीं, बोरो ले लो फिफ्टीन, यहाँ पे सेवन। फिफ्टीन में से सिक्स कट करना है, सिक्स कट कर दे, सिक्स के बाद से फिफ्टीन तक काउंट कर दो, six one seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen, कितने हो गए? नाइन।
सेवन में सिर्फ़ क्या कट करना है? फोर। फोर के बाद कहते हैं फाइव, सिक्स, सेवन। सेवन में से फाइव कट कर दो तो क्या बचा? Six, seven. फाइव में से एट माइनस हो सकता है? नहीं, बोरो ले लो, फिफ्टीन। फिफ्टीन और यहाँ रह गए सेवन। फिफ्टीन में से एट माइनस करोगे सेवन। फिफ्टीन में से एट कट कर दो, एट के बाद नाइन, नाइन से फिफ्टीन तक काउंट करो, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, one, two, three, four, five, six, seven. यहाँ बचा सेवन। सेवन में से एट माइनस हो सकता है? नहीं। बोरो ले लो, बन गया सेवनटीन, यहाँ रह गया एट। सेवनटीन में से एट माइनस करो, एट माइनस कर दिया, एट के बाद एट के बाद से लेकर सेवनटीन तक चलो, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. कितने बचे ये? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Eight में से फाइव कट कर दो तो फाइव कट कर दो तो फाइव के बाद से सिक्स से एट तक करो, सिक्स, सेवन, एट, थ्री बचे। इस तरह से ये आपको माइनस के सम करने हैं। रफ नोटबुक में आपको प्रैक्टिस भी करनी है और फेयर नोट और बुक में आपको फिल भी करने हैं। Okay, thank you, have a nice day.